इस वीडियो में हम करें गें के लास 7 का चप्टर 4 दा कॉप अन्थम को एक्स्प्लेइन सो लेस्स टार्ट शॉपी मोफ रस्लेसली ओन हेज शीट इन मैडिसेन स्क्वेर्ट सोपी नाम का एक व्यक्ति था जो कि मैडिसेन स्क्वेर्ट पे अपनी सीट पर बेचैन होकर इधर दर मुप कर रहा था हिल रहा था और यहां पर बहुत थोरे से निश्ची संकेट दिखने लगे थे विंटर आने के बर्स वह संकेट क्या क्या थे बर्स बिगें तो फ्लाय साउथ जो बर्स थे वह साउथ की तरफ फ्लाय करने लगे थे पीपल वान निव वांप कोट अर लोग है वह अपने लिए नैने कोट चाहते थे गरम कोट एंड शोपी मोफ्स रस लेसली ऑन है सीट इन पार्क और शोपी था यह सोच कर वह क्या कर रहा था बहुत ही बैचैन महसूस कर रहा था और वह लगा था उस पार्क पर बैठे वै और जो पीपल वाम कोट चाह रहे हैं तो यह सब साइन है कि विंटर आने वाला है पास है अड़ेट लीव फैल एच शौपी फीट और एक सूखा सा पत्ता जो शौपी है उस जो शौपी नाम का वैक्ति है उसके किनारे पे आगिरा यह दैट वास पेशल साइन फोर हीम डै वो लिव इन मैडिसें स्क्वेर टू पिर पियर और यह समय था जिसे कि लोग क्या करते में जो मैडिसें स्क्वेर में रहने वाले लोग हर किसी के रिए एक त्यारी का संकीत था शौपी का दिमाग में इस तत्य का उसको ऐसास वर रिलाइज हुआ अभी टाइम आ गया है कि उसको फाइन करना चाहिए उसको कुछ तरीकर रूना चाहिए अपने आपको बचाने का यह कोल्ड वैदर से और इस वज़े से वह बहुत ही बैचेयन होके अपने सीट पर इधर-दर घूम रहा था वह मूव कर रहा था हूं शौपी सोप फोर दर विंटर वर नॉट वेरी है तो शौपी नहीं क्या सोचा कि उसकी जो उमेदे थी बहुत उंची नहीं थी विंटर को लेकर और वह किसी नाव के सैर करने की नहीं सोच रहा था वह चाहता था वह चाहता था ब्लैक्वेल दीप पर इस अति कारगार में तीन महिने बिताना चाहता था जोल लिए दिमाग में चल रहा था यही चाहता था स Dewan दूनिया से और जो ब्लैक वेल दिवीप है बहुत सालों से उसके सर्दियों घर रहा है रिचर न्यूयोकर्स मेर दियर प्लांस टू गो टू फ्लोरिडा और तू दर शोर और दा मेडिटेरियन सी इच विंटर और जो अमीड न्यूयोक होते हैं वो क्या करते हूं सदियों में फलोरिडा या फिर मेडिटेरियन सागर की जाने की यूजना बनाते हैं शौपी ने छोटी सी प्लान बनाया वो क्या था वह दूब पर जाने का प्लान था एंड नाव दे टाइम हैट कम थ्री बिग निउस्पेपर सम अंडर ही स्कॉट एंड सम ओवर इस लेग हैड नॉट केप्ट हीम वाम दूरिंग दा नाइट इन दा पार पर अब वो समय आ गया था कि जो तीन बड़ बड़ अख बार कुछ छोटे से कोट वो छोटे से कोट के अंदर कुछ वो पैरों के अंदर वो जो लगाता था उस अंखवारों के उसके उससे भी अब उसकी जो रात की थंड है वो नहीं जा पा रही है नहीं गई वो राकल रात की थंड तो सोपी वोस थिंकिंग आफ दा आइलें इ नहां पर वो जाकर बैट के लिए और खाने के लिए वो मांग सकता था he could be these would be given to him और उसको दिया जा सकता था और वो उनको दे भी देते हैं he would move from one building to another and he would be taken care of through the window और इसके लिए वो क्या करता था है एक building से दूसरे building में घूम कर घूम घूम को जारा बिता सकता था लेकिन but he liked blackwell's island better लेकिन उसे blackwell's द्वीप ज्यादा पसंद था शौपी स्पिरेट वास प्रावड जो शौपी बहुती सभाव से घमंदी था if he went to any of these places there were certain things he had to do अगर वो इन में से किसी भी जगर वो जाता तो उसे कुछ निश्यकारे करने पड़ते in one way or another he would have to pay for what they gave him और किसी ना किसी परकार से जो भी उसको मिलता उसका बदला उसको चुकाना पड़ता but they would they would not ask for money भले उससे पैसे नहीं मांगते but they would make him wash his whole body पर भले वो उससे पैसे नहीं मानते वो उसको नहाने के लिए कहेंगे और they would make him answer questions they would want to know everything about his life वो उसको नहाने के लिए कहेंगे वो उससे कुछ सवालों को जवाब मांगेंगे वे उसके जीवन के बारे में कुछ जानना चाहेंगे no prison was better than that और इस वर से कहता है नहीं जो prison है वो इससे तो बहतर है the prison had rules that he would have to follow और प्रिजन उसके भी rules होते हैं जिसको उसको follow करना पड़ता है इसका पालन करना पड़ता है बट इन प्रिजन और जेंटलमेंस ओन लाइफ वाज स्टिल इस ओन लाइफ पर जो प्रिजन है ब्रदु वहां एक सज्जन का अपना अलगी जीवन होता है जो प्रिजन में शॉपी having decided to go to the island at once begin to move toward his desire अपने वह दूइप जाने का फैसला कर लिया और वह अब अपनी अभी लासा जो उसके desire रहिक्षा है उसकी और वह बढ़ने लगा कि किस तरह इसको पूरा किया जाएं देर वर मैनी इजी वे ओफ डूइंग दिस और यहां बहुत सारे असान असान तरीके थे कि करने के वह दूप में जाने के तरीके था उसके पास पहला प्लान था सबसे बड़े पलान कि वह किसी रेस्टरॉम में जाएगा पेट भरे खाना खाएगा और तब वह कहेगा कि उसके पास युकाने के लिए पैसे नहीं है उसके पास मनी नहीं है and then a cop would be called it would have it would all be done very quickly उसके बाद क्या होगा उसको पुलिस बुलाए जाएगा यह सब कुछ चुपचा बहुत ही जल्दी हो जाएगा the cop would arrest him the cop would arrest him he would be taken to a judge उसके पाद कॉप इसको अरेस्ट कर लेगा उसको लेकर जज के पाद जाएंगे the judge would do the rest उसके बाद जो जज है वो सारे काम कर देंगे जो बाकी के होंगे आगे के शॉपी left his seat and walk slowly out of Madison Square और उसके बाद जो शॉपी है और दीरे से अपनी सीच छोड़ता है और दीरे दीरे कदमों से वो चलता हुआ मैडिसिन स्क्वेर के उस जगह पे चला गया टू स्क्वेर द प्लेस वेर ग्रेट स्ट्रीट कॉल ब्रोडवे एंड फिथ अवेन्यू मीट वहां तो पहुझ गया जहां पे एक ब्रेडवे नामक सडक फिथ अवेन्यू से मिलती थी फिए एकरोस इस वाइड प्लेस एन स्टार्टर नौढ उन ब्रडवे इसके बाद दो जगह के पार करका ब्रडवे के उत्तर के और वो चल पड़ा ही स्पॉर्टेट he spotted at a large and brightly lighted restaurant उसके बाद उसने उसको एक bright light करका सामने ही उसको एक रेस्ट आपे वो रुख गया he stopped वहाँ पे वो रुख गया this was where the best food and the best people in the best clothes appear every evening और ये वो जगाती जहां पे बहुत अच्छे फूर बहुत अच्छे लोग बहुत अच्छे कपड़े हर्मेशा हर साम को अपेर होते थे साम को दिखाई पड़ते थे शॉपी बिलीव डाट अब वो legs he look all right his face was clean he his coat was good enough he if he could get to a table he believe that is he that he believed that succeed would be his social agam us covered kia was so because was also 15,000 पैठीट है दिखते हैं जो उसका चहरा वो बिल्कुल क्लीन था वो भी अच्छा था अगर वो किसी भी टेबल पर पहुंच जाया तो उसकी जीत होगी जीत उसी की है टेबल अब टेबल के उपर दिखने वाला जो सरीर है वो अच्छा ही दिखेगा और जो कुछ वो मांगेगा वो उसको वेटर अब यहां पर आगे मांगे पार्ट ऑफ हीम एन यूट सीन अब टेबल उसके उपर वो तो अच्छा ही दिखेगा दावेटर उट ब्रेंग हीम वर्टी आस्कोर और जो वेटर वो सब कुछ लेकर रहाएगा जो की वो मांगेगा ही बिगें थिंगिंगिंग और वो सोचने लगा कि वो क्या खाएगा इन हीज माइन ही उट सी देवोल देन और यह सोचते सोचते इसके दिमाग में पूरा इनर का ख्याला आ गया पूरा किस तरत का देनर होगा पूरा वो अपर दिमाग में देख पा रहा था देकोस्त ओर नॉट बी टू हाई अब उसके बोला की कोस्त जो जो उसके कोस्त बहुत ऊंचे नहीं होंगे वो नहीं चाहता था कि जो रेस्टोराण के लोग है बहुत जादा गुसा हो बट डिनर उड लीव हिम फिल हैं हैपी फोर जर्णी तो इस विंटर हों पर वह भोजन जो खाना वह खाना चाहता तो उसका पेट भर देगा और वह खुश होकर अपने सर्दियों की सर्दियों कुछ घर है वहां की और वहां का जो जर्णी यातरा है वह करेगा बट एस शॉपी पूट इस फूट इंसाइड रेस्टरॉन फ्लो दोर दे हैड वेटर सो इस ब्रोकेन ओर शूज एंड टोन क्लोथ डैट कवर्ड इस लैग पर जैसे शोपी जो शॉपी है उसने अपना प टूटे पूराने जूते और फटे वे उसके जो पैरों को ढगने के लिए फटे वे कपड़े वो देख लिए स्ट्रॉंग एंड रेड़ी हैंड टॉर्ण शॉपी एंड क्विक्ली आवसाइड अगैन और ताकतवर और तयार हातों ने उसको पीचे गुमाई अचपके से जल्दी से उसको बाहर निकाल दिया शॉपी टॉर्ण ओफ ब्रेडवे शॉपी अब क्या हो गया ब्रेडवे स दूदा आइलेंड वाज नौट नौट तूबी हिस ही मस्तिंग और सम अधर वे ऑफ गैटिंग दियर ऐसा लग रहा था कि इसको दूब में जाने का यह जो आसान तरीका था वो तो बिल्कुली फुलाफ हो गया कि लिए नहीं था वह उसे उसको वहां पर पहुंचने के ल लगी थी भी तैलेक्टिकल लाइट उसमें एलेक्टिकल लाइट भी लगा हुआ था शॉपी पिट अप बिग स्टोन एंट्री एट त्रू दग्लास इस अजर ग्लास और शॉपी नहीं कहा कि बड़ा सा पत्थर उठाया और उस ग्लास के शीशे पर उसको दे मारा पीपल कैम रर्निंग अराउंड दा कॉर्णर उसके बाद पीपल क्या हुए भाग क्या आए कॉर्णर पे अ कॉप वास फॉर्स्ट अमॉंग देम उसके बाद कॉप आया जो उनमें से सबसे भाग कि सब आया उनमें सब पुलिस वाला जो था वो भी थी शॉपी स्टूड स्टेल यह स्माइल वेन ही सौड़ को उसके बाद जो शॉपी था वह आराम से वैसे ही इस तर विल्कुल खराता हुला नहीं और पुलिस वाला है आज जो पुलिस जो कॉप है वो पुलिस वाले हैं तो उनको देखके वो मुस्कुरा रहा था वे वे इस देट आट आस्ट दख उसके पाद कॉप ने उसे पुछा कि वह वैक्ति के जिसने यह किया डॉंट यू तेंग ड़ाई माइट है दन इट दन इट सैड शॉपी आउसके पाद उसे जो शॉपी ने शॉपी कहा तुम्हें नहीं लगता है कि मैंने किया है वह बहुत ही फ्रेंडली था मैंतर पुन था वह खुश था वट ही वांटेट वस कमिंग ट्वार्ड ही और जो चाहता था अब वह होने वाला था बर्ड़ कॉप्स माइन उड नौट कंसीडर शॉपी मैन वू ब्रेक विंडो डू नौट स्टॉप देयर टॉट टॉप्स पर कॉप है वह उसने शॉपी को वह व्यक्ति नहीं माना जिसने विंडो तो रहा क्योंकि जो व्यक्ति विंडो तोड़ेगा वहां पे रुक कर ब क्योंकि जो भी यह काम करेगा वहां से भाग जाएगा जितना ही जितना वह भाग से के उतना वह तेज से भागेगा तब पीपल दको सो अ मैन फॉर्दर अलोंग दस्ट्रीट रणिंग उसके बाद क्या होता है कि उसने एक वैक्ति को देखा है कि स्टीट पे दौरता हुआ कुछ आदमी देखा उसने कॉपने ही रन आफ्टर ही में उसके बाद वो भी उसके पीछे भागे एंड शॉपी स्टिक एट हर्ट वाक स्लोली अवे ही हैड फेल तू तू ताइम और वह दौर जो कॉप दौर ने लगा और शॉपी दुख जो उसका दिल है बहुत ही दुखी हूँ वह दुख के साथ वह दीर वन ऑन ब्रोडवे और यह उतना बड़ा नहीं था जितना कि वो ब्रोडवे का रेस्टरॉन था दर पीपल हूँ वेंड दियर वर नौ सो रिच और जो पीपल यहां पर आ रहे थे वह बहुत जादा अमीर नहीं थे इट वह इट फूड वास नौ सो गूड और जो यहां का शौपी था उसके पुराने जूते पुराने फट्रों कपड़े के साथ ही अंदर वो प्रविश किया और किसी ने भी उसको नहीं रोका यह सैट डाउन अथे टेबल एट टेबल एंड वास तून इटिंग बिग डिनर उसके पाद वह टेबल पर बैठ और एक जल्दी उसने क्या क्या बहुती बड़ा डिनर का खाना वह खाया वैन हैद फिरनेशिए इसे डैट यहाद नो मनी उसके बद जैसे ही उसने क्या किय खाना खाया खाना खाने के बाद उसने कहा कि उसके पास पैसे नहीं है गेट बुशी ए गेट बिजी एंड कॉल अकॉप उसके बाद वह बोलता है कि अब पुलिस के पुलिस को बुलाने में बिजी हो जाओ और एक सजन को इंतिजार मत कराओ आप उसके बाद तुम्हारे लिए कोई पुलिस वादा नहीं है एक वेटर ने कहा और दूसरे वेटर को बुलाया दोनों ने दूसरे वेटर को बुलाया दोनों ने स्वापी को बाहर के सक्त सरक की पर बाइंकान के ही तरफ से फेग दिया यह स्लोली वन पाट एड़ टाइम एंड बीड़ दा डस फ्रम इस प्लोथ वह दीड़े से आगे उठा बड़ा एक उठाते हुए खड़ा हुआ और अपने कप्रों से उसने दूर जाली प्रिजन सीम्स ओनली ए हैपी ड्रीम दाइलाइन सीम्स वेरी फार आवे अब तो उ कोपु वस स्टेंडिंग नियर लाप और वाक अवे और जो कॉप था उसके पास वह बहुत ही हसता हुआ चला गया एक पुलिस वाला शोपी स्टार्टर मुवी अगैन उसके बड़ा से चल पड़ा वन ही स्टॉप यूज नियर सवेरल थ्वेरल थ्वेटर्स अजब रुक और पार्ट सहर के इस हिस्टे में दूसरे जगह के मुकाबले सक जादा दीप थी और दिलों में जादा खुशियां थी और जो महिला हैं और पुरुश थे वो अपने गरम कोटों में खुश होकर जाड़े की हवा में घूम रहे थे और शोपी के अचानक एक डर का एसास हुआ कोई पुलिस वाला उसे नहीं पगड़ने वाला हूँ ऐसा सूच रहा था आगे हम करते हैं उसके बाद क्या होता है